राम राम जी, आज आप लोग का स्वागत है lala ji ka dhaba में। आज हम एकदम नया और सबसे स्वादिष्ट हेल्दी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ये है राई। राई का मतलब सरसों होता है, लेकिन सरसों से बड़ा इसका बीज होता है। जब हम इसको खेत में बोते हैं ना, तो सरसों से ही बड़ा बीज होता है। और ये इतना हेल्दी साग है, आप पता नहीं आप खाए हैं कि नहीं खाए हैं, लेकिन इसको एक बार ज़रूर बना के खाइएगा। ये बहुत ही बढ़िया साग होता है, मतलब हेल्दी, हेल्थ के लिए तो बहुत ही बेटर है। और मैंने सरसों, पालक, बथुआ सारा ये भी साग में बनाया है, बनाया हूँ, वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। और देखिए इसमें क्या-क्या ज़रूरत पड़ता है। ये हमने साग लिया है 5 किलो और इसमें 200 ग्राम लहसुन करीब करीब है, 100 ग्राम हरी मिर्च है और 100 ग्राम से ज़्यादा राई है, मतलब काली सरसों। और इसको हम जार में डाल के और पीस देंगे बढ़िया से। तो अगर हमारी राई की रेसिपी, मतलब राई की साग की रेसिपी आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारे वीडियो को शेयर कीजिएगा और घंटा का बटन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो देखिए हमने राई को पतला पतला काट दिया है, जितना पतला काटेंगे उतना ही बढ़िया बनेगा। और हमने इसमें एक पाव रिफाइन ऑयल दिया है। आप चाहे तो सरसों का से, हमने सरसों का तेल डाला है, आप चाहे तो रिफाइन का तेल भी डाल सकते हैं। और यहीं पे एक चम्मच हमने हींग डाल दिया है। और जो हमने मसाला पीस रखा था, लहसुन, हरी मिर्च और सरसों, काली सरसों, आप पीली सरसों भी ले सकते हैं। और इसको हम धीरे गैस करके बढ़िया से मसाले को भून लेंगे। और जो हमने साग काटा है, तो साग को आप बढ़िया से, कोई भी साग हो, सरसों, पालक, तो इसमें बहुत मिट्टी होता है। तो देखने में तो लगता है कि मिट्टी नहीं है, इसको 4-5 पानी आप धोए, ताकि आपका जो ये मिट्टी का जो इसमें जो दांतों में आता है किन किन की आवाज़ वो नहीं आए, नहीं तो साग का खाने का मज़ा ही बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। और हमने साग को भाप दिया है, मतलब पानी, पानी थोड़ा सा डाल के और गैस पे 10-15 मिनट भाप दिया है अल्टी पल्टी करके, ताकि इसका जो फ्लेवर हो वो बाहर निकल जाए। और ये साग जब, साग जब बनाए तो हल्का ऐसी भाप के, देखिए काला पानी निकल रहा है ना इसमें, तो पूरा पानी छान लिया गया है। और तब मैं इसमें साग को डाल रहा हूँ जहाँ मसाला हमने भून लिया है। और इसको जितना भी इसमें थोड़ा हल्का हल्का पानी आपको दिख रहा है, जितना आप सुखाएंगे गैस धीरे करके इसको बढ़िया से भूनें, ताकि इसमें का पानी सारा सूख जाए और साग एकदम साग की तरह सूखा हो जाए।
ये साग मतलब अभी तो आपको तरी दिख रहा है मसाला की वजह से, और कुछ साग में पानी था इस वजह से दिख रहा है। और इस साग के लिए मतलब है कि ये लगा लीजिए आपकी गैस बहुत इसमें नुकसान होता है। साग बनाने के लिए बहुत ज़्यादा गैस लगता है। अगर आप एक चार किलो साग बना रहे हैं ना तो इतना ही गैस में आप बारह किलो आलू गोभी की सब्ज़ी बना सकते हैं, इतना इसमें गैस ज़्यादा लगता है। लेकिन खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है साग। और साग तो सीजनल होता है, हरदम राई के साग आपको बारह मास बारह महीना नहीं मिलेगा, इस समय खाली मिलता है। और हमने इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। देखिए सब कम मसाला भी है इसमें और बहुत ही टेस्टी बनता है साग ये। तो आप राई के साग बनाइएगा तो हमें लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपका साग कैसा बना। और आपने जो कमेंट्स किया है वो भी मैं धीरे धीरे पूरा कर रहा हूँ, और जो भी आप करेंगे वो भी मैं कोशिश करूँगा कि पूरा करूँ। और जो मेरा पूरा पूरा वीडियो देखते हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप इतना बढ़िया कमेंट्स करते हैं उसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए हमारा साग बन के तैयार हो गया है और देखिए कितना सूखा सूखा सा हो गया है। खाने में बहुत टेस्टी होता है साग। एक बार ज़रूर राई का साग आप बना के खाएं और अपने फैमिली में खिलाएं। तो हम फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए राम राम जी।